हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूँ kala azar और या फिर black fever के नाम से जो disease है वो हमें दोस्तों देखने को मिला है West Bengal में। आज की वीडियो में दोस्तों मैं इस पूरे ही टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाला कि आखिर ये जो disease है ये कितना ज़्यादा खतरनाक है, इससे किन को खतरा है, ओके, और ये देखने वाले हैं कि आखिर West Bengal जो है वो इसके लिए क्या कर रहा है, कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो कि West Bengal के द्वारा लिए गए हैं इस पे कंट्रोल पाने के लिए। देखिए दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि kala azar जो है ये आप कह सकते हैं कि कितना खतरनाक होगा, कोरोना को क्या आप कह सकते हैं कोरोना से ज़्यादा बुरी बीमारी होगी, उसके कंपैरिजन में ये कैसी बीमारी है, पेंडेमिक होगी, एपिडेमिक है, क्या है, ये सब कुछ हम लोग अपनी आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा, अगर कोई भी डाउट वगैरह होता है आपको तो उसको क्लियर भी मुझसे कर लीजिए, क्योंकि मैं बता दूं आप लोग को बेसिकली दोस्तों कि अगर आपको कोई डाउट रह गया तो उसका कोई मतलब नहीं है कि आपने कोई टॉपिक पढ़ा, तो इसीलिए कोशिश कीजिएगा कि आपको डाउट ना रहे। अब देखिए, Unacademy की परफॉर्मेंस पिछले दो सालों से काफ़ी बेहतरीन हमें देखने को मिली है। काफ़ी सारे फीचर्स हैं जिनका बेनिफिट आप ले सकते हैं Unacademy के साथ जुड़ के। इक्कीस जुलाई से दोस्तों जो नए बैचेज हैं वो अपकमिंग ईयर के स्टार्ट होने वाले हैं, English और हिंदी दोनों ही बैचेज में, तो जो बच्चे भी इंटरेस्टेड हैं वो खुद को जाके इसमें एनरोल कर सकते हैं। दोस्तों आप लोग के लिए अठारह से बाईस जुलाई तक ऑफर है, ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिलेगा UPSC के कोर्सेज वगैरह पे, आप लोग हमारा कोड यूज़ करके बेनिफिट ले सकते हैं। साथ ही आपको C S C assure पे भी ट्वेंटी परसेंट का ऑफ है, तो इस पर बेनिफिट लीजिए हमारा कोड यूज़ करके, that is study I S. UPSC CSE के दोस्तों नोट्स भी आप लोग के लिए अब लेके आए हैं, काफ़ी कुछ है इस बार के नोट्स में, आपको काफ़ी बढ़िया तरीके से कॉम्प्रिहेंसिव जो बुक्स हैं जीएस की वो भी देखने को मिलेगी, तो जिससे कि आपकी प्रिपरेशन जो है दोस्तों वो और ज़्यादा बेहतर हो पाएगी। अब टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है दोस्तों, तो यहाँ पे भी आपको ट्वेंटी परसेंट का ऑफ मिल रहा होगा अगर आप लोग हमारा जो कोड है STUDY IAS का वो यूज़ करेंगे तो। साथ ही दोस्तों आप लोग को बता दूं कि ज़ीरो परसेंट की ई एम आई भी जो है वो अवेलेबल है आप लोगों के लिए, तो आप इसका बेनिफिट भी ले सकते हैं। और चौबीस जुलाई सुबह ग्यारह बजे आपको देखने को मिलेगा UPSC CSE का जीएस का कॉम्बैक्ट दोस्तों, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड, इंटरेस्टेड हैं वो एनरोल करने के लिए हमारा जो कोड है उसको यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो ये हैं बातें। और आप लोग के लिए यहाँ पे लेजेंड्स विजडम सीरीज़ भी लाई गई है रोड टू लबासना को लेके, जो कि बीस जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी। आप इसमें भी एनरोल करके यहाँ से भी चीज़ें सीख सकते हैं। डाउट क्लियरिंग सेशन है दोस्तों, तो ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू को आप लोग देख सकते हैं कि किस दिन किसका है और अपने डाउट्स वगैरह को क्लियर कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, बता दूं मैं कि ये जो disease है दोस्तों ये एंडेमिक थी बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश और West Bengal के अंदर। अब आप बता दूं कि इसमें एस्टिमेट बताया जा रहा है कि one hundred sixty five point four million जो लोग हैं उनको इससे रिस्क होगा। ग्यारह डिस्ट्रिक्ट हैं दोस्तों बंगाल की जहां पे सिक्सटी फाइव केसेस जो हैं वो black fever, अ, फीवर के ये नोटिस करे गए हैं पिछले कुछ हफ्तों के अंदर।
साथ ही दोस्तों आपको बता दूं कि kala azar जो है वो प्रैक्टिकली एरेडिक्टेड है West Bengal से। और रिसेंटली दोस्तों यहाँ पे कुछ surveillance भी हुए हैं जहाँ से ये पता लगा है कि जो detection है 65 केसेस का वो हमें 11 डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिल रहा है। और ये जितने भी दोस्तों यहाँ पे केसेस हैं ये यहाँ पे धीरे धीरे करके स्प्रेड हो रहे हैं, तो आप लोग को आप कह सकते हैं कि इसके बारे में हमें कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अब ये क्या है बीमारी, तो देखिए kala azar कह लीजिए, ठीक है। अब इसका काफ़ी ख़तरनाक नाम है, जो इसका साइंटिफिक नाम है जो मुझसे नहीं लिया जा रहा था, मैंने पहले कोशिश करी वीडियो से पहले पर नहीं लिया गया। तो आप लोग जान लीजिए kala azar या फिर black fever कह लीजिए इसको, ये एक प्रोटोजोआन पैरासिटिक डिजीज़ है जो कि आप कह सकते हैं स्प्रेड होती है बाय सैंड फ्लाई के बाइट से। ओके, जो सैंड फ्लाई है उसके बाइट से। सैंड फ्लाई जो है दोस्तों आप लोगों ने देखी होगी, इनका जो कलर है वो ब्राउन जैसा रहता है, कुछ हल्का सा जो उनके बॉडीज़ है उन पर हेयर वगैरह भी रहते हैं। और एक और बात दोस्तों कि जो यहाँ पे सैंड फ्लाइज हैं ये इन्फेक्टेड करती हैं पैरासाइट को, और उसको भी हम लोग कहते हैं यहाँ पे लाइस्मीनिया डोनवानी। ओके, जो डिजीज़ है दोस्तों जो कि अफेक्ट करती है पूरेस्ट लोगों को, या फिर ऐसे लोग जिन्हें माल न्यूट्रिशन हो गया है, जिनका यहाँ पे पॉल्यूशन डिस्प्लेसमेंट है, जिनकी पुअर हाउसिंग है, वीक है उनका इम्यूनिटी सिस्टम। ओके, और दोस्तों कहीं ना कहीं उनके पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज की लैक है, क्योंकि इतनी अगर दिक्कत है तो पैसा नहीं है तभी दिक्कत ज़्यादा हमें देखने को मिल रही है। तो उनमें ये केसेस जो हैं ये हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिले हैं। जो दोस्तों आपको बता दूं मैं कि जो यहाँ पे लाइस्मेनियासिस है ये लिंक्ड है पूरे तरीके से इन्वायरमेंटल चेंजेस से लेके, जैसे कि उन जगहों पे होगा जहाँ पे डिफॉरेस्टेशन हो रहा हो, अर्बनाइजेशन हो रहा हो, तो आप लोग को ऐसी बीमारियाँ जो है देखने को मिलती हैं। 2020 में दोस्तों 90% से जो ज़्यादा केसेस थे वो हमें देखने को मिले थे, आप कह सकते हैं 10 अलग अलग कंट्रीज़ में, और वो थी आपकी Brazil, China, Ethiopia, Eritrea, India, Kenya, Somalia, South Sudan, Sudan और यमन। तो ये आप कह सकते हैं कि वो 10 कंट्रीज़ थी जहाँ पे हमें जो केसेस हैं इनके वो नए बिल्कुल हमें देखने को मिले थे। अब जो kala azar है दोस्तों ये भारत में कैसे डिटेक्ट हुआ या फिर कब हुआ? देखिए West Bengal में दोस्तों काफ़ी सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पे ये मैक्सिमम नंबर में फैला है, जैसे कि दार्जिलिंग हो गया, मालदा हो गया, उत्तर दिनाजपुर हो गया आपका, दक्षिण दिनाजपुर हो गया, और यहाँ पे जो कालिम्पोंग है यहाँ पे। कुछ डिस्ट्रिक्ट दोस्तों ऐसी भी हैं जहाँ पे कुछ केसेज आए, तो जो आपकी बीरभूम होगी, बंकुरा, पुरुलिया, मुर्शिदाबाद, ये सब ऐसे हैं जहाँ पे कम केसेज आए हैं। ओके, अब दोस्तों यहाँ पे कोई भी केस जो है वो हमें कोलकाता में अभी तक देखने को नहीं मिला है। अगर ऑफिशियल की बात माने तो उन्होंने ये कहा है कि जो डिजीज़ दोस्तों ये मोस्टली आप कह सकते हैं प्रीवेलेंट लोगों में देखने को मिला है, जिन्होंने यहाँ पे कंसिडरेबल जो अमाउंट है अपना आप कह सकते हैं वो लोग कहीं ना कहीं बिहार, Jharkhand, उत्तर प्रदेश से रिलेटेड हैं, तो उनको ये हमें देखने को मिला है। काफ़ी सारे इंडिविजुअल्स हैं जो कि बांग्लादेश से आए हैं, उनमें भी हमें कहीं ना कहीं जो सिम्टम्स हैं kala azar के ये भी देखने को मिले हैं। टॉप ब्यूरोक्रेट जो है स्टेट सेक्रेटरीट ने उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ट्रीट करेगी हर एक आप कह सकते हैं व्यक्ति को जिसको ये डायग्नोसिस हुआ है वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब जो डिजीज़ जिनको भी हुई है उनका इलाज बिना पैसे के होगा।
क्या सिम्टम्स हैं kala azar के? तो देखिए इरेगुलर दोस्तों बोट्स आना, फीवर काफ़ी ज़्यादा दिनों तक, वेट लॉस होना, एनलार्जमेंट होना स्पाइलिन लीवर वगैरह की, अमीनिया हो गया दोस्तों आप लोग का, ये सब इसके कॉमन सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही दोस्तों स्किन जो है वो भी थोड़ी ड्राई हो जाती है, थिन होती है, स्केली पैचेज हमें मतलब जो स्कल पे थोड़े थोड़े पैचेज देखने को मिलते हैं, हेयर भी दोस्तों कम होने लगते हैं, ये भी आप कह सकते हैं सिम्टम है इसके। और जो लाइट स्किन टोन है वो ग्रेइश जो डिस्कलराइजेशन है ये भी हमें देखने को मिलता है स्किन का, जहाँ पे हैंड वगैरह, फीट, एब्डोमेन हो गया, फेस पे भी कुछ ना कुछ हमें ये जो सिम्टम्स हैं ये देखने को मिलते हैं। और तभी दोस्तों इसे आप कह सकते हैं हम लोग black fever के नाम से जानते हैं, क्योंकि ये पूरे तरीके से बदल देता है, मतलब आदमी की स्किन पे भी इसका काफ़ी असर पड़ता है। अब ये जो दोस्तों है डिजीज़ ये ट्रीटेबल है और इसका इलाज भी अवेलेबल है। बस यहाँ पे क्या है कि इम्यूनो कॉम्पिटेंट सिस्टम को रिक्वायर चाहिए, मतलब कि जिनकी यहाँ पे वीक इम्यूनिटी सिस्टम है उन्हें आप कह सकते हैं ये डिजीज़ ज़्यादा होता है। तो जिन लोगों के वीक है उन्हें स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा और उनका पूरा जो कंप्लीट ट्रीटमेंट है इसको सही तरीके से निभाना पड़ेगा। अदरवाइज दोस्तों ये जो बीमारी है हमें ये आप कह सकते हैं देखने को मिलेगी और ये ख़त्म नहीं होगी बेसिकली। अब ट्रीटमेंट के अंदर क्या चीज़ ज़रूरी है, देखिए इसकी एक मेडिसिन आती है जिसका नाम है एंटी लेस्मानियल, ओके, जो कि इसके ट्रीटमेंट के लिए पूरे तरीके से अवेलेबल है। वेक्टर कंट्रोल है दोस्तों जो कि बताया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, जिसका मतलब ये हो गया कि रिड्यूस और इंटरप्ट किया जाएगा ट्रांसमिशन इस डिजीज़ का, तो वो डिक्रीज़ करता है नंबर ऑफ सैंड फ्लाइज को आप कह सकते हैं आसपास घूमने में। तो जो भी यहाँ पे इन इंसेक्टिसाइड जो स्प्रे वगैरह होते हैं उन्हें यूज़ किया जाए, जो ट्रीटमेंट नेट्स हैं दोस्तों उन्हें यूज़ किया जाए, तब आप कह सकते हैं ये खतरा कम होता है। गवर्नमेंट का दोस्तों ये एम है कि पूरे तरीके से जो एलिमिनेट किया जाए डिजीज़ को, वो आप कह सकते हैं बाय 2015 है, पर ये डेडलाइन थी ये मिस होगी दोस्तों, अभी तक है तो इसका मतलब सफल नहीं हो पाया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे काफ़ी सारे जो केसेस है वो भी हमें देखने को मिलते हैं और ये सब हमें बता रहे हैं यहाँ पे नेशनल kala azar एलिमिनेशन प्रोग्राम के थ्रू पे ये चीज़ें करी गई थी। जो मैसेज जो इसके यहाँ पे मेडिसिन हैं, इंसेक्टिसाइड्स हो गए, टेक्निकल सपोर्ट हो गया, ये भी सब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दिया जाता है। वहीं दोस्तों जो स्टेट गवर्नमेंट है ये भी जो कॉस्ट है वो इन्वॉल्व रखती है अपने इंप्लीमेंटेशन में, कि जो भी इम्प्लीमेंटेशन होगा इन सब का उसके अंदर जो कॉस्ट होगी ये स्टेट गवर्नमेंट दे रही होगी। तो ये बातें हैं जो कि हमें पता लगती हैं। अब ये जो डिजीज़ है दोस्तों क्या ये एंडेमिक है, ओके, या फिर ये एंडेमिक बना? तो देखिए एक आर्टिकल पब्लिश हुआ जनरल साइंस के अंदर, तो बोला उन्होंने कि जब ये एपिडेमिक था और एंडेमिक हुआ, इसकी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे है कि प्रोटेक्टिंग अगेंस्ट इसके शिफ्ट होने पे, जो गवर्नमेंट से यहाँ पे इंडिविजुअल तक पहुँचना बहुत मुश्किल रहा। जो डब्ल्यू एच ओ के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने बोला कि ये एच I we की तरह है, तो जो नोवल कोरोना वायरस था जो कि एक एंडेमिक था पहले, वो अभी तक नहीं गया है, आप लोग कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा मैसिव अफेक्ट रहा उनका और काफ़ी ज़्यादा स्प्रेड था, ये भी हमें देखने को मिला है। वहीं दोस्तों यहाँ पे डब्ल्यू एच ओ ने इमरजेंसी जो उसके डायरेक्टर हैं उन्होंने कहा कि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हम इस इशू को सामने लेके आएँ, क्योंकि ये जो आप कह सकते हैं जो वायरस है ये हमें एक और आप कह सकते हैं एंडेमिक वायरस देखने को मिल सकता है हमारी कम्युनिटी में, और हो सकता है कि ये भी कभी ना जाए। तो ये सब प्रॉब्लम है दोस्तों, क्योंकि कुछ बीमारी ऐसी होती हैं जो कि हमें, हमें देखने को मिलती है कि वो जाती नहीं है कभी, बस हमारी बॉडी ऐसी हो जाती है कि वो उसके अगेंस्ट लड़ सकती है। तो ऐसा बताया जा रहा है कि ये भी ऐसी बीमारी है कि जाएगी नहीं कभी, बस हमें अपनी बॉडी को ऐसा बनाना पड़ेगा वैक्सीन के थ्रू या कुछ भी करके कि ये लड़ सकें।
ओके दोस्तों, तो आई होप कि जो है अब आपको चीज़ समझ में आई होंगी कि मैं क्या कहना चाहता हूँ क्या नहीं। अगर अभी कोई आपका डाउट है या फिर आपके पास कोई भी सजेशन है कोई बात से रिलेटेड, तो आप लोग बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.